दोस्तों नमस्कार। ऑस्ट्रेलिया के एक तेज गेंदबाज हुआ करते थे glenn mcgrath, एक ऐसे गेंदबाज जिनका आतंक रहता था। हालांकि बहुत ज़्यादा स्पीड नहीं थी उनके पास, लेकिन बहुत ही अपनी जिसे कहते हैं लेंथ से या अपनी स्पीड में जो है उतार चढ़ाव करके और अच्छी स्विंग से वो बल्लेबाज को बहुत चकमा दिया करते थे। वो अब भारतीय गेंदबाजों को ट्रेनिंग दे रहे हैं, M R F pace foundation academy में वो जुड़े हैं, चेन्नई में है ये एकेडमी, और यहाँ ये पहुंचे तो उन्होंने इंटरेक्शन किया और सबका सवाल वहाँ मीडिया पर्सन्स का एक ही था jasprit bumrah के बारे में कि jasprit bumrah से कितनी उम्मीदें करते हैं आप, क्योंकि अब वो लंबे समय के बाद लौटे हैं भारतीय टीम में, तकरीबन एक साल हो गया है उन्हें। लेकिन इस पर उन्होंने बहुत ही तबाक से जवाब दिया कि लंबे समय बाद वापसी करना वरदान साबित होगा, क्योंकि वो अपनी इंजरी से पूरी तरह से रिकवर कर चुके हैं, उन्हें पर्याप्त आराम मिल चुका है। अब आयरलैंड दौरे पर वो भारतीय टीम की कप्तानी करेंगे। उन्होंने कहा बहुत ही क्वालिटी बॉलर हैं और साथ ही जिस तरह का उनका प्रदर्शन रहा है वो काबिले तारीफ रहा है। और उन्होंने कहा कि ऑफ the field आप पर बहुत कुछ निर्भर रहता है कि जब आप भारतीय टीम के सदस्य नहीं थे तब एक साल का जो पीरियड था वो आपने कैसे गुजारा है। अगर आपने बहुत ऐशो आराम में बिताया है तो फिर जाहिर सी बात है उसके बहुत अच्छे परिणाम नहीं आएंगे, लेकिन अगर आपने फिटनेस पर काम किया है उस दौरान तो वो चीजें बहुत काम आने वाली हैं। और उन्होंने कहा कि मैं उन पर बहुत ही करीबी नजर बनाए हुए हूं और आगे भी बना के रखूंगा। वे कहां स्टैंड करते हैं ये मैं ये सब लोग जानते हैं, लेकिन मेरा उन पर बहुत भरोसा है क्योंकि उनके पास तजुर्बा है, उनका स्टैंडर्ड है, बहुत ऊंचा स्टैंडर्ड है उनका, और वो पुरानी लय में उन्हें पूरा भरोसा है कि बहुत जल्दी वो उसे हासिल करने में कामयाब हो जाएंगे। world cup से पहले कई मैच उनको अभी खेलने हैं, कई मैचों में अपनी तमाम कमजोरियों पर वो जो है काबू पाने में कामयाब हो सकते हैं। और उन्होंने कहा कि आज भारतीय टीम ही नहीं बल्कि करीब करीब सभी टीमों की डेथ बॉलिंग बहुत बुरी तरह से प्रभावित हुई है और अब jasprit bumrah अगर पुरानी लय में वापस आते हैं और उन्हें पूरा विश्वास भी है कि वो वापस आएंगे, उससे डेथ ओवर की बॉलिंग भारत की बहुत सुधरेगी, जो भारत के लिए जो है बहुत काम आने वाली है। आखिरी बार सितंबर में दो हज़ार बाईस में वो टी ट्वेंटी मुकाबला खेले थे ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ, और उसके बाद जो है लोअर बैक की जो उनकी प्रॉब्लम थी जिसकी वजह से उन्हें अंतर्राष्ट्रीय cricket से दूर रहना पड़ा और तो और राष्ट्रीय स्तर पर भी वो नहीं खेल पाए, आराम किया उन्होंने इंजरी की वजह से। लेकिन अब उनमें जो पेशेवरपन दिखाई दे रहा है, सात आठ ओवर वो रोज प्रतिदिन करते हैं वहां एन सी ए में बेंगलुरु में, और अब उनको देखकर यही उन्होंने कहा है glenn McGrath McGrath ने कि जिस तरह का उनका अनुभव है, तजुर्बा है, जो बाकी बचे हुए मैच हैं उसमें वो निश्चित तौर पर पुरानी फॉर्म को हासिल करने में कामयाब हो पाएंगे। और उन्हें लगता है कि उन्होंने ऑफ the field काफी काम किया है, ये सब उनके लिए वरदान साबित होने वाला है। आप क्या सोचते हैं बुमराह के बारे में और McGrath की इन बातों से कितना इत्तेफाक रखते हैं? अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर दें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब भी करें। नमस्कार।